Hi everyone, welcome to our YouTube channel Black Diamond. तो आज मैं फिर से आप लोगों के लिए एक VACANCY से रिलेटेड अपडेट लेके आया हूँ। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो सबसे पहले जो माइनिंग स्ट्रीम से नहीं है, मैं पहले बता दे रहा हूँ, आपसे रिलेटेड बहुत सारी वीडियो मैं बनाता हूँ, तो अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और जो माइनिंग स्ट्रीम से है उनको मैं पहले ही बता देता हूँ, ये जो पोस्ट है वो HEMM Operator का है, HEMM का VACANCY है। 10th वाले 12 वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। पूरा वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ऐसी कंपनीज के बारे में आपको जनरली पता नहीं हो पाता है, तो जा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर आपके नज़र में कोई ऐसे हैं जो HMV licence holder है तो ये वीडियो उनको ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा, हो सकता है उनके काम आ जाए, क्योंकि वो लोग ज़्यादा पढ़े लिखे होते नहीं हैं तो उन्हें VACANCY पता नहीं चल पाता है। तो अगर कोई HMV वाले हों तो ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। देखिए बेसिकली एक कंपनी है, कंपनी का नाम है PC Patel. तो PC Patel एक कंपनी है जो भारत में बहुत सारा माइंस है जिसमें आउटसोर्सिंग कंपनी का काम करती है, यानी MDO का काम करती है। MDO का मतलब होता है माइन डेवलपर एंड ऑपरेटर, यानी माइन का संचालन करना, माइंस को देखना, ऑपरेट करना, ये जिम्मेदारी MDO लेती है। कुल मिलाकर के कहा जाए तो एक आउटसोर्सिंग कंपनी की तरह काम करती है। तो ये भारत में बहुत सारे माइंस है जहाँ पे आउटसोर्सिंग कंपनी के तौर पे काम करती है, MDO के तौर पे काम करती है। सॉरी, तो MDO के तौर पे जब काम करती है तो अपना मैन पावर भी रखती है बहुत जगह पे, जिसमें माइनिंग सरदार का, ओवरमैन का, सुपरवाइज़र का, उसके बाद ड्राइवर का, ऑपरेटर का, मजदूर का बहुत सारा VACANCY आता है, बहुत सारा लोगों का जरूरत पड़ता है। तो इस कंपनी तक आप कैसे पहुंचेंगे, कैसे अप्लाई करेंगे, ऑफिशियल तरीके से अप्लाई करेंगे, आपको ऑफिशियल कॉल आएगा या आप खुद संपर्क कर सकते हैं। ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है। ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है PC Patel Infra Limited, या फिर डायरेक्ट आप इंफ्रा लिमिटेड सर्च करेंगे। महालक्ष्मी PC Patel भी मिलके बहुत जगह पे काम करती है। PC Patel Infra Limited लिख के आप सर्च करेंगे, पहला नंबर पे जो लिंक आएगा मैं आपको दिखा देता हूँ, जस्ट ए सेकेंड। ये जो लिंक है PC Patel infra dot com, आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। इंजीनियरिंग एंड कॉन्ट्रैक्टर यहाँ पे लिखा हुआ है, एक तरह से ये कॉन्ट्रैक्टर है जो अलग-अलग माइंस में काम करती है। आपको इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है। आप इसके बारे में चाहें तो पूरा डिटेल में पढ़ सकते हैं कि PC Patel आखिर क्या है, क्या करती है, नहीं करती है, माइनिंग का लोकेशन आखिर है तो कहाँ कहाँ पे है, तो ये सब कुछ आप यहाँ से देख सकते हैं। Then हम लोग जाएंगे कैरियर वाले टैब में। ऊपर में जो कैरियर टैब लिखा है, आपको बस इस कैरियर टैब में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है, ये खुलने में थोड़ा समय ले सकता है। इसके बाद आप इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है करंट ओपनिंग। यहीं पे अगर माइनिंग सरदार का VACANCY होता है तो भी आता है, ओवरमैन का होता है, सुपरवाइजर का होता है, जनरल मजदूर का होता है, किसी का VACANCY हो करंट ओपनिंग वाले सेक्शन में आ जाता है।
फिलहाल हम लोग देखते हैं करंट ओपनिंग किसका है, तो ड्राइवर का है। कौन सा ड्राइवर का है, तो एच एम बी लाइसेंस वाला। एच एम बी का मतलब होता है heavy motor vehicle licence. L M V का मतलब होता है लाइट मोटर व्हीकल लाइसेंस। तो यहाँ पे जो ड्राइवर लिखा है इसका मतलब ये नहीं है कि ये एल एम बी वाला है, चार चक्किया आपको नहीं चलाना है, बल्कि एच एम बी वाला मांगा गया है। यानी एक तरह से ये HEMM Operator का VACANCY है। HEMM Operator के अंदर में ही डंपर ऑपरेटर आते हैं, इसी के अंदर में ही एक्सकोवेटर ऑपरेटर आते हैं, जो रीपर है उसके ऑपरेटर हैं, ग्रेडर ऑपरेटर, ये सभी इन्हीं कैटेगरी के अंदर में आते हैं। तो इसमें बताया गया है लोकेशन बाड़मेर है। <clears throat> बाड़मेर कहाँ पड़ता है इसको आप जब सर्च कीजिएगा तो पता चलेगा, राजस्थान का एक डिस्ट्रिक्ट है बाड़मेर, तो उस जगह पे आपको जाना पड़ेगा। VACANCY निकाला गया है पचास टोटल, तो पचास सीट एक अच्छी खासी VACANCY होती है। इसके बाद बोला गया एजुकेशनल क्वालिफिकेशन 10th हो या ट्वेल्व हो, दोनों में से कुछ भी हो आप अप्लाई कर सकते हैं। आप सिर्फ दसवां किए हैं तब भी, ट्वेल्व किए हैं तब भी अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास एच एम बी लाइसेंस होना चाहिए। आप कैसे अप्लाई करेंगे इसका दो तरीका है। पहला तो है कि यहाँ पे ईमेल आईडी दिया हुआ है, आप इस ईमेल आईडी पे रिज्यूम बना के भेजिएगा। रिज्यूम अगर आपको नहीं आता है तो साइबर कैफे वाला को बोलिएगा रिज्यूम बना दीजिए एक तो, अपने बारे में डिटेल बता दीजिएगा, वो बना देगा। उसी को बोलिएगा मेल करने के लिए, वो मेल कर देगा। पहला तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका हो गया, अगर आप मेल नहीं कर पा रहे हैं तो ये जो फॉर्म आपके सामने राइट साइड में है इसको आप भर सकते हैं। यहाँ पे आपको पूरा नाम लिखना है, यहाँ पे अपना ईमेल आईडी, यहाँ पे फ़ोन नंबर, यहाँ पे आपका अपना सिटी बताना है कि कौन से सिटी में आप हैं, पोजीशन बताना है कि करेंटली अभी आप काम कर रहे हैं क्या। इसके बाद यहाँ पे योर मैसेज में आपको लिखना है कि आप कौन से पोस्ट के लिए, यानी यहाँ पे HEMM Operator है या ड्राइवर है, उस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, आपका एक्सपीरियंस कितना है, आपका बेसिक कुछ इन्फॉर्मेशन आप यहाँ चाहें तो लिख सकते हैं, अपने बारे में कुछ स्पेशल है तो भी लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको अपना रिज्यूम को अपलोड करना है और अपलोड करने के बाद यहाँ जो सेंड मैसेज का ऑप्शन है इसमें क्लिक कर देना है। ये जो वैक आपने फॉर्म भरा है और रिज्यूम अपलोड किया है ये डायरेक्टली कंपनी को चला जाएगा। तो मेरा ऐसा ओपिनियन होगा कि आप अगर दोनों कर देंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये फॉर्म भी भर दीजिएगा और यहाँ पे रिज्यूम भी कर दीजिएगा। इसके बाद आपको कंपनी की तरफ से कॉल आएगा या फिर मेल आएगा कि आपका जो एप्लीकेशन है उसको शॉर्टलिस्ट किया गया है। तो कॉल आएगा तो कॉल पे ही आपसे पूछ लिया जाएगा कि आप काम करते हैं नहीं करते हैं। ध्यान रहे <clears throat> बहुत सारी आउटसोर्सिंग कंपनी के नाम पे बहुत सारा ठगी होता है। तो एक्चुअली कंपनी वाला का इससे कोई दूर दूर तक रिश्ता नहीं रहता है, लेकिन लोग उसका फ़ायदा उठाते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो देखते हैं कि कंपनी का VACANCY निकला है तो बैठने का कोशिश करते हैं। तो याद रखिएगा कोई भी कंपनी आपसे पैसा नहीं मांगती, इवन PC Patel हो या कोई भी कंपनी हो, बड़ी-बड़ी कंपनी में आती है ये, तो ये पैसा आपसे कभी नहीं मांगेगी। ये आपको बस कॉल करेगी इसलिए कि आपका शॉर्टलिस्ट हुआ है, क्योंकि आपका जो पोस्ट है वो ड्राइवर का है। जनरली बहुत कम लिटरेट रहते हैं, ईमेल और ये सब से बारे में बहुत ज़्यादा अपडेट नहीं रह पाते, इसलिए कॉल किया जाता है कि हाँ भैया आपका शॉर्टलिस्ट हो गया, आप इस लोकेशन पे चले जाइए। इस लोकेशन पे जाने के बाद आपका रिटर्न तिटर्न कुछ नहीं होने वाला है।
सिर्फ आपका एक स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट का मतलब अगर आपने मान लीजिए डंपर चलाया है और उनको डंपर ऑपरेटर का ज़रूरत है, तो आपको माइंस में ही बुलाया जाएगा और माइंस में ही आपका रहने खाने का व्यवस्था किया जाएगा और बताया जाएगा कि माइंस में ही स्किल टेस्ट होगा, यानी डंपर आपको चला के दिखाना होगा, ठीक है। तो उससे उनको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपको आता है, एक्सपीरियंस वगैरह आपको देख लिया जाएगा। अगर एक्सपीरियंस नहीं भी है तो आपका जो आईडी कार्ड होगा जिस कंपनी में आप काम किए होंगे, देखिए HEMM Operator प्राइवेट में क्या चलता है, आईडी कार्ड चलता है, ठीक है। आप पहले किसी कंपनी में अगर काम किए हैं तो उसका आईडी कार्ड अगर संभाल के रखे हैं तो उस आईडी कार्ड को आप दिखाइएगा तो मान लिया जाएगा कि आप उस कंपनी में इतना टाइम से काम कर रहे हैं, क्योंकि date of joining ID card में लिखा होता है और पता चल ही जाता है। <clears throat> तो अपना प्रीवियस आईडी कार्ड, अपना आधार कार्ड, आपके पास अगर कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो वो, एचएमबी का लाइसेंस, ये सब कुछ ज़रूरी दस्तावेज होते हैं जो आपको लेके जाना है। माइंस में डायरेक्ट विजिट करना है कंपनी के ऑफिस में, ऑफिस से माइंस ले जाया जाएगा, वहाँ ट्रेड टेस्ट होगा। ट्रेड टेस्ट होने के बाद अगर आपको सेलेक्ट किया जाता है तो आपको डायरेक्टली रिक्रूट कर लिया जाएगा, यानी हो सकता है कि बोला जाए कि अगला दिन से आइए, एक हफ्ता बाद से आइए, लेकिन माइंस में ही आइए। आपसे किसी भी तरीके का कोई पैसा चार्ज नहीं किया जाता है इन कंपनीज में। इन कंपनीज का फ़ायदा उठा के अगर कोई करते हैं तो आप सतर्क रहिएगा। तो आई होप <clears throat> ये पूरा का पूरा वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। ऐसी बहुत सी वैकेंसी निकाली जाती है अलग अलग कंपनी के द्वारा। इसी तरह से एक कंपनी है PC Patel, जिसमें बहुत सारी वैकेंसीज निकाली जाती है। भारत के अलग अलग जगह पे इसका माइंस है, मेटल में है, कोल में है, लिग्नाइट में है, बहुत जगह पे है। तो इन वैकेंसी से अगर आप अपडेट रहना चाहते हैं, आप आईटीआई वाले हैं, 10th वाले हैं, 12 वाले हैं, ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, लेकिन आपको नौकरी चाहिए, तो आप इस चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। माइनिंग सेक्टर में आपके लिए बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है, भरमार अपॉर्चुनिटी है। तो मिलते हैं अगले किसी और वीडियो में, तब तक के लिए keep watching, keep supporting, till then जय हिंद।